हाय गाइस, इस वीडियो में बात करेंगे जो भी स्टूडेंट्स आप लोग Class 10th या 12th का बोर्ड एग्जाम आप NIOS के थ्रू देना चाहते हो, जिसका अप्रैल में बोर्ड एग्जाम होने वाला है 2024 में, तो उसका लास्ट डेट अप्लाई करने के लिए फिफ्टींथ ऑफ अगस्त है। इसमें थर्टी फर्स्ट ऑफ जुलाई तक सारे स्टूडेंट्स का एप्लीकेशन हो चुका है। अगर आप अभी भी अब एडमिशन लेना चाहते हो NIOS के थ्रू तो आपका 15 अगस्त से पहले ले सकते हो। इसकी वैल्यू उतना ही होता है जितना सीबीएसई के होता है। और साथ में अब ये जानने वाले हम लोग कि इसमें टीओसी क्या होता है, असाइनमेंट्स कैसे अप्लाई करना होता है, उसके साथ प्रैक्टिकल, साथ में एलिजिबल कौन है इसमें एप्लीकेशन देने के लिए, वो सारे डिटेल्स में बात करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं eligibility criteria को लेकर कि कौन कौन अप्लाई कर सकता है बोर्ड एग्जाम्स के लिए। तो Class 10th में अप्लाई करने के लिए आपको Class 10th अगर फेल हो गए हो तो भी अप्लाई कर सकते हो Class 10th के लिए। अगर 9th fail हो गए और आपका एज 14 प्लस है तो आप Class 10th यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो डायरेक्टली बोर्ड एग्जाम। उसके साथ साथ अगर आपने पहले कोई भी स्कूलिंग नहीं किया है और आपका एज 14 प्लस है तो आप Class 10th का बोर्ड एग्जाम यहाँ पे दे सकते हो। अगर आपको लगता है कि मैं पास कर लूंगा तो ये सारे एलिजिबिलिटी हो जाता है Class 10th के लिए। अगर अब बात करते हैं Class 12th की एलिजिबिलिटी को लेके, अगर आप Class 12th में एडमिशन लेना चाहते हो NIOS में तो आपको Class 10th का पास आउट होना जरूरी है। उसके साथ साथ अगर Class 10th 12th में आप फेल हो गए थे, Class 12th में आप फेल हो तो भी आप Class 12th का एग्जाम यहाँ पे दे सकते हो। अगर कंपार्टमेंट है Class 12th में तो भी आप दे सकते हो। सब्जेक्ट्स वगैरह चेंज करने की फैसिलिटी यहाँ पे अवेलेबल होता है। अगर प्रीवियस बोर्ड में आपके पास सब्जेक्ट कुछ और थे और यहाँ पे आप कोई ईजी सब्जेक्ट लेके जाना चाहते हो तो भी आप पे कर सकते हो। अगर कोई टफ सब्जेक्ट लेना है, लेट्स से कि आपका स्कूल वालों ने आपको कॉमर्स में डाल दिया था, आर्ट्स में डाल दिया था, बट आपको चाहिए था पीसीएम इंजीनियरिंग करने के लिए, तो आप पीसीएम यहाँ से कर सकते हो आराम से। अगर इनकेस अगर आपने Class 10th में सब्जेक्ट चेंज करना चाहते हो वो भी यहाँ पे अवेलेबल रहते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे एक चीज़ को ध्यान रखना है कि 15 अगस्त से पहले कैसे भी करके एप्लीकेशन अप्लाई कर देना है। इस NIOS में एडमिशन लेने के लिए आप हमारा पूरा सपोर्ट ले सकते हो। आपके फॉर्म फिलिंग से लेके आपका एग्जाम्स कराने तक का सारा हमारे साइड से सपोर्ट रहता है। आपका Study मटेरियल्स प्रोवाइड करना, आपका असाइनमेंट्स, आपका प्रैक्टिकल, हर एक चीज़ का। तो एक Google Form हम नीचे दे रहे हैं, उसमें आप डिटेल्स फिल आउट करके दे सकते हो, उसमें आपको कॉल रिसीव हो जाएगा, या आप सिंपली DOON WINNER डॉट इन पे ज्वाइन कर सकते हो, वहाँ से आपको प्रायोरिटी दी जाती है और लास्ट डेट से पहले आपका एडमिशन कंप्लीट कर दी जाती है, ठीक है। जितना जल्दी आओगे उतना जल्दी आपका कंप्लीट हो जाएगा। तो मेक श्योर कि आप लास्ट डेट का वेट नहीं करना, जल्दी कंप्लीट कर लो आपका। यहाँ पे आप दो तरीके से अप्लाई कर सकते हो, या तो आप सारे सब्जेक्ट्स के लिए अप्लाई कर लो, अगर आप फ्रेश कैंडिडेट के तरीके जा रहे हो तो सारे सब्जेक्ट्स के लिए अप्लाई कर पाते हो। बट अगर आपने ऑलरेडी बोर्ड एग्जाम दे रखा है और आप चाहते हो उसके सब्जेक्ट के मार्क्स ट्रांसफर हो जाए, मतलब दो सब्जेक्ट के मार्क्स तक ट्रांसफर हो पाते हैं यहाँ पे, तो अगर आप ट्रांसफर ऑफ क्रेडिट का फैसिलिटी लेना चाहते हो तो आप जो है प्रीवियस जो मार्कशीट था सीबीएसई से दिया गया है या किसी भी बोर्ड का, उसका मार्क्स आप यहाँ से ट्रांसफर कर सकते हो अपने नए NIOS वाले मार्कशीट में। अब यहाँ पे जैसे मान लो कि आप 5 सब्जेक्ट थे पहले आपके पास, 3 में आप फेल थे या सब में पास हो और एक में फेल थे, बस लेट से कि 4 में पास थे और एक में फेल थे, तो आपके किसी भी दो सब्जेक्ट के मार्क्स को यहाँ से ट्रांसफर कर सकते हो। तो दो सब्जेक्ट ऑलरेडी आ जाएगा, बाकी 3 का देने के बाद से आपके पांचों के एक मार्कशीट तैयार हो जाता है NIOS का। तो ये ट्रांसफर फैसिलिटी जो है यहाँ पे ट्रांसफर क्रेडिट का, ये बर्डन आपके ऊपर कम कर देता है, जिससे कि आप जो है आराम से पास आउट कर सकते हो।
तीन सब्जेक्ट के लिए प्रिपरेशन करके, ठीक है। अगर आपका कंपार्टमेंट है तो ये फैसिलिटी आपको यूज़ कर लेना चाहिए, जिसमें मार्क्स ज़्यादा है उसको आप ट्रांसफ़र कर सकते हो, या जिस सब्जेक्ट के मार्क्स जो सब्जेक्ट ऑफ है उसके मार्क्स ज़्यादा है तो वो ट्रांसफ़र कर सकते हो। ये आपके ऊपर होता है, कोई भी सब्जेक्ट के मार्क्स ट्रांसफ़र हो जाता है। जैसे ही आपका एग्जाम्स वगैरह हो जाता है यहाँ पे, तो उसके बाद से आपको मार्कशीट, माइग्रेशन और टीसी, ये तीनों के तीनों आपको मिलता है यहाँ से। तो आपको उसके लिए परेशान नहीं होना कि क्या क्या डॉक्यूमेंट मिलेगा क्या नहीं मिलेगा। उसके बाद से वैल्यू की बात करें तो इसका सेम वैल्यू है सीबीएसई जैसा, मतलब कि सीबीएसई का जितना वैल्यू रहता है उतना ही वैल्यू आपका एनआईओएस बोर्ड का है, कोई भी कहीं पे भी नहीं रोकेगा, नीट जेई हर जगह पे वैल्यू होता है, ठीक है। इसके साथ साथ एक और चीज़ की बात कर लेते हैं, इसमें असाइनमेंट्स का प्रोविजन रहता है। अब देखो होता क्या है कि दूसरे बोर्ड्स में आपका 80 प्लस 20 का रेशियो चलता है, मतलब अगर थ्योरी का पेपर है तो, जैसे इंग्लिश का पेपर है तो उसमें आपको 20 इंटरनल रहता है और उसके साथ साथ 20 इंटरनल प्लस 80 का थ्योरी पेपर होता है। बट यहाँ पे क्या होता है, केस थोड़ा और अलग है, आपका 20 का असाइनमेंट है प्लस 100 का वापस से पेपर भी होता है, और फिर जाके ये प्रो राटा बेसिस पे अरेंज करके ये आपका मार्क्स जो है 100 में कैलकुलेट होता है। मतलब आपको यहाँ पे पास होने का जो परसेंटेज है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाता है, ठीक है। उसके साथ साथ ओवरऑल जो परसेंटेज बनता है वो भी ज़्यादा बनता है यहाँ पे। साथ में अगर कोई प्रैक्टिकल सब्जेक्ट है वो भी मिल जाता है। लेट्स से कि अगर आपका फिजिक्स का सब्जेक्ट है तो फिजिक्स में आपको क्या होगा, ट्वेंटी मार्क्स का प्रैक्टिकल रहता है, फिर सिक्सटीन मार्क्स का असाइनमेंट होता है और फिर एट्टी मार्क्स का आपका बोर्ड का पेपर भी होगा। अब आप सोच रहे होगे कि बोर्ड का पेपर 80 और प्लस प्रैक्टिकल 20, ये तो 100 ऐसे ही हो गया, तो ये 16 मार्क्स कैसे आया, और टोटल आपका कैलकुलेशन जो है वो 100 में होगा, ठीक है। तो ये जो है एक प्रोराटा बेसिस में कैलकुलेशन होता है, जैसे आपका थ्योरी का जो है वो इस तरीके से अरेंज की जाती है कि उसमें से 16 को पहले माइनस कर लिया जाए, फिर तो अब आपके जो मार्कशीट होता है उसमें तीन कॉलम शो करता है एनआईओएस वाले मार्कशीट में, जिसमें आपका पहले तो हो गया कि यहाँ पे असाइनमेंट वाला part, then practical and then theory, और फिर टोटल कैलकुलेट होता है इधर, ठीक है। तो इस बेसिस पर रहता है और ये बहुत ही आसान रहता है, जिससे कि वजह से आपका परसेंटेज ज़्यादा आ जाता है। बट ओवरऑल अगर जेई के लिए जा रहे हो तो यहाँ पे दो बेनिफिट्स रहते हैं, आपका टॉप ट्वेंटी परसेंटाइल कम आता है यहाँ पे, मतलब अगर सेवेंटी पे आ गया तो टॉप ट्वेंटी परसेंटाइल में है और जेई के लिए जा सकते हैं। और साथ में अगर आपका परसेंटेज भी यहाँ पे ज़्यादा रहता है, सेवेंटी फाइव से आराम से आपका ऊपर चला जाता है अगर आप थोड़ा सा मेहनत कर लेते हो तो, इनके सिलेबस के हिसाब से प्रिपेयर करते हो अपने आप को। तो यहाँ पे वो सारे सब्जेक्ट्स अवेलेबल हैं जो दूसरे बोर्ड्स ऑफर करते हैं, बस थोड़ा सा नाम में चेंज आता है। जैसे सीबीएसई फिजिकल एजुकेशन एक सब्जेक्ट ऑफर करता है और यहाँ पे फिजिकल एजुकेशन एंड योग नाम से। Class 10th में एक साइंस सब्जेक्ट होता है सीबीएसई के पास, बट यहाँ पे साइंस एंड टेक्नोलॉजी होता है। तो इस तरीके से थोड़ा सा डिफरेंस मिलेगा, जैसे कॉमर्स में अकाउंटेंसी बिजनेस होता है और यहाँ पे बिजनेस स्टडीज एंड कॉमर्स आता है, तो ये थोड़ा सा डिफरेंस से कोई अंतर नहीं पड़ता है। एंड इसके साथ अगर डॉक्यूमेंट रिक्वायरमेंट्स की बात करें तो अगर आप Class 12th के लिए अप्लाई कर रहे हो तो Class 10th का मार्कशीट आपका होना जरूरी है। अगर आप टीओसी ले रहे हो तो Class 12th का भी देना पड़ता है, और एक पासपोर्ट साइज फोटो, आपका साइन और प्लस आधार कार्ड, ठीक है। अगर आप Class 10th में अप्लाई करते हो तो अगर टीओसी लेके करना चाहते हो तो Class 10th का मार्कशीट देना जरूरी है। अगर आप फ्रेश जाना चाहते हो तो आपका केवल पासपोर्ट साइज फोटो, साइन और आधार कार्ड, और प्रीवियस कोई भी क्वालिफिकेशंस का मार्कशीट दे सकते हो, जैसे कि आपका था एट क्लास एट्थ का, या अगर आपने क्लास फिफ्थ में कर रखे वो भी दे सकते हो, चल जाएगा, ठीक है। बट यहाँ पे बर्थ सर्टिफिकेट होना जरूरी है जिससे कि आप आगे अप्लाई कर सकते हो। इसमें कोई भी डाउट्स आ रहा है तो आप हमें कनेक्ट कर सकते हो और जो Google Form का लिंक हमने नीचे दे रखा है उसे फिल कर सकते हो, जिससे कि हम आपको कनेक्ट करके सारा एडमिशन का प्रोसेस सिमलेसली बता दें, ठीक है। बहुत ही कम खर्चे में आपका पूरा चीज़ें हो जाता है आराम से और आपको कोई भी हेडेक नहीं रहता। आपका असाइनमेंट्स हो गया, प्रैक्टिकल फाइल्स कैसे बनानी है, वो सारा चीज़ें हम लोग आपको करा देते हैं। काफ़ी बच्चे कंफ्यूज रहते हैं कि हमारा पेपर कहाँ पे होगा। हम तो एनआईओएस को जानते हैं कि ऑनलाइन हमारा एडमिशन हो जाएगा, कहीं से भी हम प्रिपेयर कर सकते हैं, बट हम एग्जाम देने कहाँ जाएंगे। तो आपका एग्जाम जो है आपके स्टेट्स में हो जाता है, आप जहाँ पे हो, जिस डिस्ट्रिक्ट में हो, वहाँ पे आपकी स्कूल दे, दे दी जाती है। जैसे हम आपको एडमिशन करा रहे होते हैं तो उसमें आपको कॉल करके ये बताया जाता है कि आपके पास ये ये सेंटर्स अवेलेबल है, कौन सा आपके घर के नियर बाय में है, आप वहाँ पे जाके एग्जाम सेंटर, स्टडी सेंटर के ले सकते हो और उसके आसपास में आपको एग्जाम सेंटर मिल जाएगा। तो ज़्यादा दूर जाने की जरूरत नहीं पड़ती और आपके आसपास में ही एग्जाम सेंटर मिल जाता है और वहाँ पे जाके आपको केवल थ्योरी का पेपर देना है। बाकी स्कूल जाने की जरूरत नहीं पड़ती। यहाँ पे कुछ स्पेसिफिक क्लासेस होते हैं वो आपको अटेंड करने पड़ते हैं, वो सारा डिटेल्स हम लोग आपको प्रोवाइड कर देते हैं। हर चीज़ों का आपको हॉल टिकट जो एडमिट कार्ड होता है वो टाइमली आपको मिल जाता है। होपिंग that आपको ये वीडियो समझ में आया होगा। आप अगर एडमिशन लेना चाहते हो तो फिफ्टीन अगस्त से पहले करा लो। कोई डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। Thank you so much.